नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट HIMACHAL PRADESH GK के क्वेश्चन। देखिए HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। हर एक question exam point of view से ज़रूरी है। डेफिनेटली आने वाले एग्जाम्स में जहां पर भी HIMACHAL GK पूछी जाती है आपकी हेल्प करेगा, जैसे कि पहले भी जो है वो करता रहा है। क्वेश्चन नंबर वन से डिस्कशन जो है वो स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं in 1945 Suket movement took place under the leadership of. बोलते हैं 1945 में सुकेत आंदोलन होता है, ये किसके नेतृत्व में जो है वो आंदोलन होता है। देखो अगर हम 1945 की बात करते हैं तो सुकेत में एक आंदोलन होता है। ये आंदोलन जो है वो किसकी अध्यक्षता में होता है? ये वीर रतन सिंह की अध्यक्षता में होता है। रतन सिंह ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सुकेत रियासत के ये बड़े ही प्रसिद्ध क्रांतिकारी थे जिनका नाम था वीर रतन सिंह। 1945 में जो है वो इनकी अध्यक्षता में एक आंदोलन होता है और यहाँ पर जो है वो प्रजामंडल सुकेत का गठन भी जो है वो किया जाता है। सुंदरनगर में इसकी पहली बार जो है इस जब ये गठन किया जाता है तो सुंदरनगर में पहली बार जो है वो तिरंगा जो है वो लहराया जाता है। प्रजामंडल प्रजामंडल सुकेत जो बनता है इसमें और भी बहुत सारे लीडर आते हैं जिनमें नरसिंह दत्त, संत जो संतराम गुप्ता थे, कमला राम थे, लक्ष्मीनंद थे, ये सारे थे। बहुत सारे नाम हैं, ये सारे नाम याद रखने ज़रूरी नहीं है। रतन सिंह का नाम इंपॉर्टेंट है। रतन सिंह की और भी क्या इंपॉर्टेंस रही ये भी हम जानते हैं यहाँ से। जब 1945 में मियाँ रतन सिंह की अध्यक्षता में एक आंदोलन या फिर आप क्रांति कह लीजिए ये शुरू हो जाती है तो यहाँ से बाद में चलकर क्या होता है, सुकेत में जो है एक सुकेत रियासती प्रजामंडल जो है वो उसको रिकॉग्नाइज कर लिया जाता है और मियाँ रतन सिंह को ही इसका प्रेसिडेंट भी जो है वो बनाया जाता है। ये जो सुकेत रियासती प्रजामंडल होता है इसकी डिमांड क्या थी? इसकी डिमांड ये थी सरकार से एक जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है ना वो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है वो बनाई जाए। परंतु जो आंदोलन जो डिमांड्स की जा रही थी लोगों के द्वारा उनको राजा के द्वारा दबा दिया जाता है। फाइनली 1948 में इसके कॉन्सिक्वेंसेज देखने को मिलते हैं कि हिमालयन रियासती प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो अपनी एक मीटिंग करती है सुन्नी में और वहाँ पर सुन्नी जो भज्जी स्टेट में उस टाइम आता था उसमें क्या डिसाइड किया जाता है, उसमें डिसाइड किया जाता है कि एक फुल फ्लेज्ड प्रोविंस जो है वो बनाया जाएगा और जिसमें सारे के सारे डेमोक्रेटिक फीचर होंगे, लोगों को उनके अधिकार दिए जाएंगे। और बनाया कहाँ पर जाएगा ये, तो सुकेत को ही जो था वो पहला इसका स्थान चुना गया था। और 18 फरवरी 1948 की बात है, एक नॉन वायलेंट सत्याग्रह यानी कि अहिंसात्मक वे में जो है एक सत्याग्रह जो है वो लॉन्च किया जाता है पंडित पदमदेव की अध्यक्षता में। और उस टाइम वहाँ के राजा हुआ करते थे राजा लक्ष्मण सेन। राजा लक्ष्मण सेन ने जो था वो भारत सरकार से डिमांड की थी कि इस आंदोलन को दबाने के लिए जो है वो सिपाही भेजे जाएं। फाइनली क्या होता है कि 15 अप्रैल 1948 आती है और सुकेत का विलय HIMACHAL PRADESH में जो है वो हो जाता है। तो ये आपने ध्यान रखना है सुकेत मूवमेंट के बारे में, रतन सिंह के बारे में ध्यान रखना है। यहाँ से होपफुली कि ये कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए होंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे अभी हम। यहाँ पर पूछा गया है, बोलते हैं in which year land movement in Sirmaur took place, कि सिरमौर में एक जो था वो भूमि आंदोलन हुआ था, भूमि बंदोबस्त विरोधी आंदोलन ये कह, कहलाता है। ये बोलते हैं कौन से ईयर में हुआ था, तो ये 1878 में हुआ था। एलाइड के लिए इस तरह के क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, खासकर ALLIED SERVICES का जो exam है, पीजीटी में भी डेफिनेटली हेल्प करेंगे। और देखिए यहाँ पर क्या बोलते हैं ना कि सिरमौर में जो भूमि आंदोलन हुआ था ना वो एटीन में हुआ था। उस टाइम यहाँ के राजा कौन हुआ करते थे? यहाँ के राजा राजा शमशेर प्रकाश हुआ करते थे। नाइनटीन एटीन सेवेंटी एट सॉरी 1878 की बात है बात है कि गिरिपार का जो इलाका था ना, इस इलाके में अंग्रेजों के निर्देशानुसार जो है वो भूमि बंदोबस्त जो है वो करवाया जाता है। अब प्राचीन जो रूढ़ियाँ चलती आ रही थी, परंपराएं चलती आ रही थी, वो इस इलाके में जो था वो प्रचलित थी। यहाँ के लोग बड़े ही भोले भाले थे, परंतु गरीब भी थे साथ में ही। तो बंदोबस्त पूर्णतया एक नई व्यवस्था जो था वो इनके लिए थी। अब इलाके में ना ये अफवाह फैल जाती है कि सरकार क्या कर रही है, सरकार जो है वो भूमि को अपने अधीन कर रही है और किसान सरकार के अंडर जो है वो काम करेंगे। और ये फै ये बात जो है वो फैल गई और ये भी कह दिया गया कि सरकार जो है वो क्या करेगी, सरकार जो यहाँ के कर्मचारी हैं, लोगों की भेड़ बकरियाँ हैं और भी जो कीमती सामान है ना उसको अपने साथ जो है वो ले जाएगी। और लोग यहाँ से डर गए। अब लोग यहाँ से डर गए तो क्या हुआ, यहाँ पर एक नंबरदार थे जिनका नाम था उछबू और एक प्रीतम सिंह थे। इन्होंने लोगों को एकत्रित किया संगड़ाह में और जो बंदोबस्त हो रहा था उसके विरोध में एक आंदोलन शुरू करने की योजना जो था वो बनाई गई। दूसरी तरफ क्या हो रहा था, राजा शमशेर प्रकाश जो थे उन्होंने लाहौर के एक मुंशी थे जिनका नाम नंदलाल था, इनकी देखरेख में बंदोबस्त करवाने का निश्चय जो था वो कर लिया था। और मुंशी फतेह थे, मुंशी फतेह को जो था वो बंदोबस्त का सुप्रिटेंडेंट जो था वो बना दिया गया था, जो बंदोबस्त होना था। अब किसान तो अपने विद्रोह पर जो था वो उतर आए थे। किसानों ने कर्मचारियों को खेतों में घुसने नहीं दिया, कंप्रोमाइज़ करने की कोशिश की गई। बाद में चलकर जो मुख्य नेता थे ना इसके, जो नंबरदार हमने पढ़े थे उछबू और प्रीतम, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और उसके बाद जो है वो क्या होता है, बंदोबस्त का जो विरोध कर रहे थे उस आंदोलन को जो है वो कुचल दिया जाता है सरकार के द्वारा। और यही सारी चीज़ें बाद में चलकर ना एक बड़ी लड़ाई को जो है वो रूप देती हैं। अब यहाँ से क्या क्या पॉइंट आपने समझे। पहला 1878 में हुआ, उस टाइम सिरमौर के राजा कौन थे, शमशेर प्रकाश थे। पहला पॉइंट, शमशेर प्रकाश के द्वारा किसे जो था वो इसकी बंदोबस्त का देखरेख करने के लिए बुलाया गया था, तो लाहौर से मुंशी मुंशी थे जिनका नाम नंदलाल था, उनको देखरेख करने के लिए बुलाया गया था। तीसरा पॉइंट यहाँ से ये बनता है कि जो सर ये बंदोबस्त हो रहा था इसका सुप्रिटेंडेंट किसको नियुक्त किया गया था, तो मुंशी फतेह को जो था वो इसका इसका जो था वो क्या सुप्रिटेंडेंट जो था वो नियुक्त किया गया था। चौथा पॉइंट यहाँ से निकल कर आता है कि इसको दबाने के लिए जो मुख्य लीडर थे वो कौन थे, एक नंबरदार उछबू थे और दूसरे दूसरे जो था वो प्रीतम सिंह थे, जो इसको लीड कर रहे थे आंदोलन को। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखना, हर एक point exam point of view से ज़रूरी है। चार पांच पॉइंट यहाँ से निकल कर आते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, on 15 April 1948 which of the following princely state were merged into Himachal Pradesh without alteration of their boundaries. तो बोलते हैं कि 15 अप्रैल 1948 को कौन सी ऐसी रियासतें थी जो HIMACHAL PRADESH में मिलती हैं परंतु सीमाओं में कोई भी परिवर्तन उनकी नहीं किया जाता। जैसे 1948 में 15 अप्रैल 1948 से पहले थी, वैसे ही वो 15 अप्रैल 1948 के बाद भी जो है वो रहती हैं। देखो जब 15 अप्रैल 1948 को HIMACHAL PRADESH का गठन होता है तो कौन कौन सी रियासतें थी, हमारे पास चार यहाँ पर मुख्य रूप से जो था वो जिले आते थे।
इसमें एक महासू आता था, महासू के अलावा दूसरा जो था वो यहाँ पर सिरमौर आता था, तीसरा यहाँ पर मंडी आता था, चौथा यहाँ पर चंबा आता था। अगर हम बात करते हैं तो महासू, महासू में तो अल्टरेशन की गई थी। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर मंडी की, तो मंडी में भी अल्टरेशन की गई थी। सुकेत का, पहले तो सुकेत का भाग होता था ना मंडी, तो उसमें भी अल्टरेशन की गई थी। अब बचाते हैं चंबा और सिरमौर, तो चंबा और सिरमौर ही हैं जिनमें कोई भी अल्टरेशन, कोई भी परिवर्तन जो है वो नहीं किया जाता है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, सिरमौर और चंबा इसका सही आंसर हो जाएगा। चलो ये तो 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस के साथ जो है वो जुड़ जाता है। प्रेजेंट टाइम में अगर हम इन रियासतों को, इन जिलों को देखते हैं तो ये इंपॉर्टेंट जिले हैं HIMACHAL PRADESH के। कितना इनका एरिया है वो क्वेश्चन भी exam में बन सकता है यहाँ से कि सिरमौर का कितना एरिया है, चंबा का कितना एरिया है। अगर हम बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट सिरमौर की, तो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर का एरिया है 2825 स्क्वायर किलोमीटर, 2825 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है, जो कि पूरे हिमाचल का 5.07% कवर करता है। डिस्ट्रिक्ट चंबा की अगर हम बात करें तो डिस्ट्रिक्ट चंबा का एरिया कितना है, 6522 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि पूरे हिमाचल का 11.71% कवर करता है। साथ में ध्यान रखना है कि डिस्ट्रिक्ट चंबा में पांगी आता है, पांगी का हेडक्वार्टर जो है वो किलाड़ में स्थित है। सिरमौर का हेडक्वार्टर जो है वो नाहन में स्थित है। सिरमौर में जो है वो अदरक की प्रोडक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो होती है। चंबा में हमें जो है वो पंगवाल ट्राइब देखने को मिलती है। चंबा में जो है वो हमें देखने को मिलता है गद्दी ट्राइब देखने को मिलती है। नवाला फेस्टिवल मनाया जाता है वहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं doctor Yashwant Singh Parmar died on. Doctor Yashwant Singh Parmar HIMACHAL PRADESH के पहले मुख्यमंत्री थे। अब ये इनका जन्म कब हुआ था, इनकी मृत्यु कब हुई थी, वो सारी बातें आपको पता होनी चाहिए, या फिर इनके बारे में क्या क्या क्वेश्चन exam में पूछे जाते हैं वो भी पता होने चाहिए। हम जानते हैं कि डॉक्टर यशवंत, यशवंत सिंह परमार जो थे ना, इनका देहांत कब हुआ था, तो 1981 में। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। एग्जैक्टली 2 मई थी, 2 मई 1981 को इनका देहांत हुआ था। जन्म कब हुआ था, 4 अगस्त, 4 अगस्त 1906 को इनका जन्म हुआ था। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, किसी कॉलेज कैडर के exam का ये क्वेश्चन है और पूछा गया था डेफिनेटली, तो आपको ज़रूर ये क्वेश्चन जो है वो याद रखना चाहिए। 1981। हम बात करते हैं डॉक्टर यशवंत सिंह परमार की। देखो पहले तो इनका जो कैरियर स्टार्ट होता है ना, तो वो कोर्ट में जज भी थे। ये सिरमौर में जज हुआ करते थे। सिरमौर के राजा के साथ इनकी बनी भी नहीं और इन्होंने जज की पोस्ट छोड़ दी और इन्होंने आंदोलन करने को प्रेफरेंस जो था वो दी थी। आंदोलन इन्होंने किया, बाद में चलकर रिजल्ट ये रहा कि ये जो है वो HIMACHAL PRADESH के पहले मुख्यमंत्री जो है वो बनते हैं। जब HIMACHAL PRADESH में पहली सरकार, पहली बार इलेक्शन जो जब होते हैं तो ये पहली बार मुख्यमंत्री बनते हैं। अब ये कौन से ईयर की बात रही जब ये पहली बार जो था वो HIMACHAL PRADESH के मुख्यमंत्री बने थे, 1952 की बात रही थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस से ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से इलेक्शन लड़ा था, पच्छाद कॉन्स्टिट्यूएंसी से, पच्छाद कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़कर ये जीते थे और पहली बार मुख्यमंत्री बने थे। दूसरी बार ये संगड़ाह, संगड़ाह जो अभी हम पढ़ भी रहे थे ऊपर संगड़ाह की बात कर रहे थे, संगड़ाह से जो है वो इलेक्शन लड़ते हैं और वहाँ से जो है वो मुख्यमंत्री बनते हैं। 1963 की ये बात है। 67 तक ये सरकार बनाए रखते हैं। उसके बाद तीसरी बार फिर से इलेक्शन होते हैं और रेणुका से जो है ये जीत कर आते हैं और 1967 में ये जीत कर आते हैं। 1972 तक जो है ये मुख्यमंत्री रहते हैं। चौथी बार ये 1972 में फिर से रेणुका से जीत कर आते हैं और 1972 से सेवेंटी सेवन तक जो है ये मुख्यमंत्री रहते हैं HIMACHAL PRADESH के। हमने एक क्वेश्चन क्या पढ़ा था मिशन एलाइड की सीरीज़ में ही कि जब 1963-67 में इलेक्शन हुए थे तो डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जो था वो कहाँ से चुनकर आए थे, तो संगड़ाह मैंने वहाँ पर भी आपको जो था वो बताया था, संगड़ाह डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में जो है वो पड़ता है। डॉक्टर यशवंत यशवंत सिंह परमार जी के द्वारा कुछ किताबें भी लिखी गई हैं जो हमने पढ़ी हैं पहले, एक बार फिर से हम रिवाइज करेंगे। इनके द्वारा किताब लिखी गई है पॉलिएंड्री इन हिमालयस, एक किताब इनके द्वारा ये लिखी गई है पॉलिएंड्री इन हिमालयस। दूसरी किताब इनके द्वारा कौन लिखी, कौन सी लिखी गई है डॉक्टर डॉक्टर वाई एस परमार जी के द्वारा, वो आपको पता होनी चाहिए, वो है HIMACHAL PRADESH its shape and state. ये किताब भी परमार साहब के द्वारा जो है वो लिखी गई है। अब देखो किताबों की बात हो रही है तो ये इकलौते मुख्यमंत्री नहीं है ऐसे जो जो जिन्होंने किताबें लिखी हैं। शांता कुमार जी के द्वारा भी किताबें लिखी गई हैं, ये भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं। पहले नॉन कांग्रेस के ये मुख्यमंत्री रहे थे हिमाचल से। इनके द्वारा लाजो किताब लिखी गई, इनके द्वारा मृग तृष्णा किताब लिखी गई, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे किताब लिखी गई, राजनीति की शतरंज किताब इनके द्वारा लिखी गई और भी बहुत सारी किताबें शांता कुमार जी के द्वारा लिखी गई। अब क्वेश्चन एक और मुख्यमंत्री से पूछा जाता है कि सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री कौन रहे, तो वो वीरभद्र सिंह रहे थे, परमार साहब नहीं रहे थे। वीरभद्र सिंह सबसे अधिक बार अभी तक मुख्यमंत्री जो है वो हिमाचल के रह चुके हैं। आगे बोलते हैं from where did the founder of Bhajji state come, तो बोलते हैं कि भज्जी राज्य जो था ना, भज्जी रियासत जो थी ना, इसके संस्थापक कहाँ से आते थे। देखो भज्जी की कहानी इस तरह से है ना, भज्जी के फाउंडर जो थे ना वो कुटलैहर रियासत से आते थे। पूरी बात जानेंगे हम। कुटलैहर रियासत तो ऑप्शन में नहीं देखने को मिलेगा, कुटलैहर कांगड़ा का एक पार्ट है, तो कांगड़ा ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पूरी बात समझिए क्या है। भज्जी रियासत की स्थापना कुटलैहर रियासत के वंशज थे राजा चारू, जिनके द्वारा इसकी स्थापना जो था वो की गई थी। क्वेश्चन पूछा गया है, एच पी एस एस सी जब पेपर करवाता था हमीरपुर का, तब उसके द्वारा पेपर को क्वेश्चन जो है पूछा गया है ये कि किसने जो था वो भज्जी रियासत की स्थापना की थी, राजा चारू ने इसकी स्थापना की थी। इसके बाद जो है वो क्या होता है, इसके बाद इसका नाम जो चारू है ना, इनका नाम बदला बदल भी दिया जाता है, मतलब कुछ और भी बताया जाता है कहीं पर, उदयपाल जो है वो बताया जाता है कहीं कहीं पर। ये जो भज्जी रियासत थी ना, भज्जी रियासत में जो है सोहनपाल एक शासक हुए। सोहनपाल ने जो था वो सुन्नी शहर की स्थापना भी जो था वो की थी और बाद में चलकर भज्जी की कैपिटल जो था वो सुन्नी में जो था वो बनाई गई थी, ये भी ध्यान रखना है। 1815 में जब ब्रिटिश सरकार थी तो ब्रिटिश सरकार ने राणा रुद्रपाल को जो था वो, जो भज्जी के एक राणा थे, इनको स्वतंत्र सनद जो था वो प्रदान की थी, ये भी ध्यान रखें। और भज्जी रियासत के जो अंतिम शासक हुए वो रामचंद्रपाल जो था वो हुए। और भज्जी रियासत 1948 में जो था वो महासू HIMACHAL PRADESH में जो था वो विलय हो गई थी। महासू में इसका विलय अंत में चलकर हुआ था। वर्तमान में भज्जी जो है वो सुन्नी तहसील के तहत जो है वो आती है, वो भी प्रेजेंट पता होना चाहिए आपको, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में जो है ये कहाँ पर आती है। तो पता चला ना कि इसके संस्थापक किस तरह से आए, पूरी बात आपको पता चल गई। ये बड़ा ही ट्रिकी सा क्वेश्चन है, है ना, ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। ट्रिकी सा क्वेश्चन है थोड़ा सा, तो ध्यान भी रखना है। और अगर exam में पूछ लिया गया ऐसे ही ना क्वेश्चन, तब तो समझिए कि एक क्वेश्चन आपका बिल्कुल पक्का हो गया। अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं ना सारे के सारे पॉइंट्स को, तो मैंने कुटलैहड़ रियासत का जिक्र यहाँ पर किया था। जिनके मन में जानने की इच्छा हो गई है, जिनको अभी तक याद नहीं आया है कि कुटलैहड़ रियासत की स्थापना किसने की थी, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे जसपाल के द्वारा। जसपाल के द्वारा जो था वो कुटलैहड़ रियासत की स्थापना जो था वो की गई थी। ये आपने जसपाल का नाम यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है जी। जसपाल भी हो गया, दो रियासतें क्लियर हो गई अब आपकी, दोनों के फाउंडर आपको पता होने चाहिए। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं। हाँ, पीडीएफ में TELEGRAM पर प्रोवाइड करवा दूंगा। क्वेश्चन में बोलते हैं, आगे बोलते हैं which raja of Chamba was killed by Raja Sansar Chand of Kangra. तो बोलते हैं कांगड़ा के राजा संसार चंद ने चंबा के किस राजा को मारा था। अब एक ऐसे ही राजा थे ना कांगड़ा के जिनका नाम था संसार चंद। इनकी लड़ाई हो जाती है चंबा के किसी राजा के साथ और चंबा का राजा उस लड़ाई में जो है वो मारा जाता है। अब ये कौन से शासक थे ये पूछा गया है एग्जैक्टली यहाँ पर। अगर हम बात करते हैं ना कि ये कौन से राजा थे चंबा के, तो ये थे राजा राज सिंह। राजा राज सिंह ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। राजा राज सिंह की लड़ाई होती है संसार चंद के साथ और 1794 के आसपास की ये बात है, शाहपुर के नज़दीक ये लड़ाई होती है और इस दौरान जो है इनकी मृत्यु जो है वो हो जाती है। अब होता क्यों है ये युद्ध? चंबा के राजा राज सिंह और कांगड़ा के राजा संसार चंद, ये दोनों एक इलाका था जिसका नाम था रिहलू क्षेत्र। ये हमेशा से ही डिस्प्यूटेड रहा था इनके बीच में। रिहलू क्षेत्र को लेकर जो है वो लड़ाई होती है और राजा राज सिंह अनफॉर्चुनेटली 1794 में जो है वो मारा जाता है। इसके बाद जीत सिंह जो है वो यहाँ का राजा बनता है। नाथू वजीर भी उस टाइम थे। नाथू वजीर ने काफ़ी हेल्प की की थी कि शासन को चलाया जाए आगे। अगर हम चंबा के ही आसपास के राजाओं की बात करते हैं तो इससे पहले चंबा के राजा उम्मेद सिंह भी हुए थे, जो कि ऑप्शन में दिया गया है। उम्मेद सिंह के द्वारा जो था वो चंबा में, चंबा के राजनगर में एक नाडा महल जो था वो बनाया गया था। चंबा में जो रंग महल है, कहा जाता है कि उसकी उसकी जो नींव थी वो भी उम्मेद सिंह के द्वारा ही रखी गई थी। और साथ में यहाँ पर जीत सिंह तो हमने जान ही लिया कि राज सिंह के बाद बने थे। श्री सिंह भी ऑप्शन में दिया गया है। श्री सिंह भी एक इंपॉर्टेंट शासक यहाँ के हुए। इनके कार्यकाल के दौरान लक्कड़ साहब ब्राह्मण था ना, वो यहाँ पर नियंत्रण बनाए रखता था और साथ में इनका जम्मू के साथ भी थोड़ा सा डिस्प्यूट रहा था। मैंने बलोखरा सीरीज में डिस्कस किया है ये सारा का सारा, वो हम डिस्कस नहीं करते अभी। अभी हम डिस्कस करते हैं श्री सिंह के कार्यकाल के दौरान हुआ गया था। श्री सिंह के कार्यकाल के दौरान जो था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जब हुआ था तो श्री सिंह ने जो था वो क्या किया था, अपनी सेना जो था वो भेजी थी कि ताकि अंग्रेजों की सहायता जो है वो वहाँ पर जाकर की जाए। अंग्रेजों की सहायता करने के लिए इन्होंने अपनी सेना जो था वो भेजी थी और इनके द्वारा चंबा में एक पोस्ट ऑफिस भी जो है वो खुलवाया जाता है। 1863 की बात है और पोस्ट ऑफिस यहाँ पर खुलवाया जाता है। और बाद में चलकर ये क्या करते हैं, चंबा के फॉरेस्ट को लीज पर भी जो है वो ब्रिटिशर्स को जो है वो दे देते हैं।
और चंबा का इसी तरह शासन चलता रहता है। आगे चलकर हमें देखने को मिलता है कि चंबा में हिमाचल का सबसे पुराना म्यूजियम भूरी सिंह म्यूजियम 1908 में स्थापित किया गया। चंबा में जो है वो चंबा के जो अंतिम शासक हुए वो लक्ष्मण सिंह जो था वो हुए थे। और 1948 में हमने चंबा का पढ़ा था कि विदाउट एनी अल्ट्रेशन, किसी भी परिवर्तन के बिना जो था ये HIMACHAL PRADESH में 1948 में मिल गई थी। चमेरा वन, चमेरा टू, चमेरा तीन ये परियोजनाएं हैं चंबा में। अब आपने बताना है कि चमेरा वन, चमेरा टू और चमेरा थ्री इनकी कैपेसिटी जो है वो कितनी है, तीनों की तीनों की कैपेसिटी बतानी है। मैंने कल ही रिवाइज, अभी गिरिराज पत्रिका में भी हमने रिवाइज़ किया था और वैसे भी होता रहता है आए दिनों ये क्वेश्चन रिवाइज। अगला क्वेश्चन देखिए, हम बोलते हैं in which month Minjar fair is celebrated. तो बोलते हैं कि मिंजर मेला जो है वो कब मनाया जाता है। मिंजर चंबा का एक प्रसिद्ध मेला है और ये राजा साहिल वर्मन के द्वारा जो था वो स्टार्ट करवाया गया था। कौन से महीने में जो है ये मेला मनाया जाता है। अगर हम मिंजर की बात करें तो ये second Sunday of Sawan month को जो है वो स्टार्ट होता है और अगस्त के महीने में, अगस्त ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगस्त के महीने में ये मिंजर मेला जो है वो मनाया जाता है। मिंजर मेला देखो चंबा के चौगान मैदान में जो है वो मनाया जाता है। तो पहला क्वेश्चन, चौगान मैदान चंबा का कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो ये रावी नदी के किनारे जो है वो स्थित है। राजा साहिल वर्मन के द्वारा चंबा के मिंजर मेला की शुरुआत जो था वो की गई थी। और मिंजर मेले के अलावा आपने ध्यान रखना है कि चंबा शहर भी जो है वो राजा साहिल वर्मन के द्वारा स्थापित किया गया था और ये चंबा शहर जो है ये भी रावी नदी के किनारे ही स्थित है। बड़े ही बेसिक क्वेश्चन हैं ये, तो आपको याद भी हो गए होंगे। और क्या मिंजर मेले के बारे में क्वेश्चन बनेगा, ट्रिकी सा क्वेश्चन बनेगा। कब ये स्टार्ट हुआ था? Second Sunday of Sawan month को स्टार्ट स्टार्ट हुआ था, ये क्वेश्चन बन सकता है। चंबा में और कौन कौन से फेयर फेस्टिवल मनाए जाते हैं? चंबा में सूही मेला मनाया जाता है, कौन से महीने में मनाया जाता है? अप्रैल के महीने में ये सूही मेला चंबा में मनाया जाता है। चंबा में जो है वो भरमौर यात्रा भी होती है, छड़ी यात्रा जिसको आप कहते हैं, मणिमहेश के लिए यात्रा यहाँ पर होती है। मिंजर मेले के आसपास लगभग अगस्त में ही ये स्टार्ट हो जाती है। और चंबा ना भगवान भोलेनाथ की धरती है, बहुत सारे मंदिर भगवान शिव के यहाँ पर हैं। जो इम्पोर्टेंट वन टेम्पल यहाँ पर है, जैसे कि मणिमहेश टेम्पल यहाँ पर स्थित है चंबा में, वो भी इम्पोर्टेंट है। राजा मेरू वर्मन के द्वारा जो था वो बनवाया गया था अपने कार्यकाल के दौरान, वो आपने ध्यान रखना है। चंबा में अगर हम और भी मंदिरों की बात करते हैं, जैसे कि चौरासी मंदिर हो गया, वो भी जो है वो चंबा में स्थित है। चौरासी मंदिर भरमौर में स्थित है। और अगर हम बात करते हैं शक्ति देवी मंदिर की, जो छतराड़ी टेम्पल है वो भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है, मेरू वर्मन के द्वारा ही बनाया गया था। एच एस का एक क्वेश्चन है कि लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है चंबा का, वो किसके द्वारा बनवाया गया था? तो राजा साहिल वर्मन के द्वारा ये लक्ष्मी नारायण मंदिर डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो था वो बनवाया गया था। एच एस में बहुत पहले जो था ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हो सकता है अभी आने वाले टाइम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर राजा साहिल वर्मन ने बनवाया था। एक ऑप्शन दे देंगे लक्ष्मी नारायण मंदिर, एक दे देंगे मणिमहेश मंदिर, एक दे देंगे शक्ति देवी मंदिर, एक दे देंगे ऑल ऑफ these. तो इस तरह से आपका आंसर कर देंगे कि लक्ष्मी नारायण मंदिर बनवाया था, बाकी की तो नहीं बनवाए थे, बाकी की तो मेरू वर्मन ने बनवाए थे। अगला क्वेश्चन देखें, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं बोलते हैं यहाँ पर which of the following is on the bank of Ravi. Ravi नदी देखो चंबा में बहती है, चंबा में ये रावी नदी बहती है। अब हम ये तो नहीं कहेंगे कि ये HIMACHAL PRADESH की सबसे बड़ी नदी है, ये सबसे छोटी नदी है। हाँ, HIMACHAL PRADESH में बहती है तो ये कितने किलोमीटर HIMACHAL PRADESH में बहती है वो हम ज़रूर बता सकते हैं, और वो ज़रूर एग्जामिनर जो है वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि रावी नदी HIMACHAL PRADESH में बहती है तो कितने किलोमीटर जो है वो HIMACHAL PRADESH में बहती है। 158 किलोमीटर बहती है। चंबा शहर हम अक्सर पढ़ते हैं कि रावी नदी के किनारे स्थित है, यहाँ पर तो ऑप्शन में दिया ही नहीं गया है। यहाँ पर डलहौजी, बनीखेत, खजियार, परेल दिया गया है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर खजियार तो नहीं है, खजियार बिल्कुल नहीं है, डलहौजी भी नहीं है, ये दोनों टॉप पर स्थित हैं तो कोई नदी एग्जैक्टली वहाँ पर है ही नहीं। बनीखेत भी साथ में ही स्थित है तो ये भी नहीं है, परेल ही बचता है एक ऑप्शन भी, परेल जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये जो है वो रावी नदी के किनारे जो है वो स्थित है। 158 किलोमीटर ये नदी HIMACHAL PRADESH में बहती है। वैदिक नाम इसका पुरुषानी है और इसकी जो मुख्य रूप से सहायक नदियां हैं वो कौन कौन सी हैं रावी की? तो रावी की मुख्य रूप से सहायक नदियां आपने ध्यान रखना है कि रावी की जो मुख्य रूप से सहायक नदियां आती हैं इसमें तंतगिरी आ जाता है, इसमें भांदल आ जाता है, सियूल आ जाता है, छतरारी आ जाता है, ये सारी इसकी मुख्य रूप से सहायक नदियां हैं। साथ में ही दूसरा क्वेश्चन ये ध्यान रखना है कि ये ना रावी नदी चंबा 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 जो है ना, चंबा डिस्ट्रिक्ट में बहती है, चंबा को जब ये छोड़ती है तो कहाँ पर जाकर पहुँचती है? चंबा को जब ये छोड़ती है तो ये जम्मू कश्मीर में जाकर एंटर करती है, परंतु कौन से नाम, कौन सा स्थान ऐसा है जहाँ पर ये छोड़ती है? तो खैरी, खैरी करके एक स्थान है, खैरी नामक स्थान पर जो है ये चंबा को छोड़ देती है, चंबा को छोड़ देती है और जम्मू कश्मीर में जो है वो एंटर कर जाती है। कि चंबा में इकलौती एक ही नदी है जो बहती है? नहीं, चंबा में चिनाब नदी भी जो है वो बहती है, जिसको चंद्रभागा नदी भी आप लाहौल स्पीति में कहते हैं, और ये लाहौल जो लाहौल स्पीति के बाद डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है वो बहती है। ये भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा को जो है वो आगे चलकर छोड़ देती है। और आपने ध्यान रखना है कि चिनाब नदी जब चंबा में एंटर करती है तो भुजिंद के समीप जो है, भुजिंद के समीप ये प्रवेश करती है और संसारी नाले से जो है वो चंबा को छोड़ देती है और कश्मीर में जो है वो एंटर कर जाती है। अगर हम चिनाब की बात करते हैं तो मुख्य रूप से चंद्रा और भागा इसकी दो सहायक नदियां हैं। चंद्रा और भागा दो अलग अलग डायरेक्शन से बहकर आती हैं और जहां पर ये मिलती हैं उस स्थान को तांदी स्थान कहते हैं। फिर ये चंद्रा भागा के नाम से बहती हैं और उसके बाद आगे आगे चलकर जो है ये चिनाब का नाम पड़ जाता है जैसे ही चंबा में एंटर करती हैं। और बड़ी ही पवित्र नदी जो है ये लाहौल स्पीति की मानी जाती है, जस्ट लाइक गंगा नदी को जैसे पवित्र मानते हैं वैसे ही इस नदी को भी जो है वो पवित्र माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं क्वेश्चन हम बोलते हैं Jhanki and Hantar are famous folk dances of which of the following district. बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, ये भी ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। बोलते हैं झांकी और हंतार जो है ये फोक डांसेज हैं, परंतु कहाँ के ये प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं जो परफॉर्म किए जाते हैं। देखो ये जो झांकी और हंतार है ना, ये चंबा के प्रसिद्ध फोक डांसेज हैं और ये परफॉर्म किए जाते हैं डिस्ट्रिक्ट चंबा में। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है ये झांकी और हंतार जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट चंबा में और कौन कौन से डांसेज जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है वो इसके अलावा ढांगी परफॉर्म किया जाता है, ढेपक परफॉर्म किया जाता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में। डिस्ट्रिक्ट चंबा में झांझर परफॉर्म किया जाता है। झांकी और हंतार तो हो ही गए।
अब चंबा में परफॉर्म किए जाते हैं तो चंबा के अलावा हिमाचल के और भी डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पर अलग अलग फोक डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं, जैसे कि सिरमौर का बिरसू फेमस है, कुल्लू का जो है वो कथड़ी फेमस है, कुल्लू का कथड़ी ध्यान रखना है, लाहौल स्पीति का लंग धर्मा पर फेमस है, किन्नौर का जो है वो जो कयांग बाख्यांग बयांगचू, ये अलग अलग डांस यहाँ पर यहाँ पर जो है वो फेमस है, वो आपने ध्यान रखना है। और अगर हम ध्यान, अगर यहीं से हम बात करें कि डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में जो है वो लोकनाट्य परफॉर्म किए जाते हैं, जैसे कि सवांग लोकनाट्य यहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, वो आपने ध्यान रखना है। डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर का फेमस यहाँ का फोक सॉन्ग है वो यहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, मोहना भी जो है वो ध्यान रखना है आपने। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हो गए, ये आपने ध्यान रखना है। साथ में ही हिमाचल के अलग अलग ज़िले हैं जहाँ पर अलग अलग लोक नृत्य परफॉर्म किए जाते हैं, जहाँ पर अलग अलग फेमस जो है वो डांसेज हुए, गीत हुए वहाँ के, वो भी आप इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिलहाल तो हम बोलते हैं which of the following is not the form of marriage in Kinnaur district. तो बोलते हैं इनमें से कौन सी किन्नौर में एक मैरिज की टाइप जो है वो नहीं है। अब देखो ये क्वेश्चन हमने टेस्ट सीरीज से जो है वो उठाया, एलाइड सर्विसेज की टेस्ट सीरीज में हमने ये डिस्कस किया है। तो एलाइड सर्विसेज की टेस्ट सीरीज अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं की है, इससे ज़्यादा सफिशिएंट टाइम आपको एलाइड की टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने का नहीं मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एलाइड की टेस्ट सीरीज़ का लिंक दिया गया है, वहाँ से जो है वो आप एलाइड सर्विसेज की टेस्ट सीरीज़ को जो है वो अवेल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करने के बाद टेस्ट सीरीज़ का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। बोलते हैं यहाँ पर क्या बोलते हैं, मैरिज का कौन सा फॉर्म है जो किन्नौर किन्नौर में जो है वो नहीं है। हर एक की बात करेंगे, पहला सीधा आंसर डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम हर एक की डिस्कशन करेंगे। कूची ब्याह जो है ना ये कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, ये जो है वो किन्नौर में परफॉर्म जो है वो नहीं किया जाता। मैरिज का टाइप है, किन्नौर में परफॉर्म नहीं किया जाता। तो कहाँ पर परफॉर्म जो है ये किया जाता है वो हम जानेंगे और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के बारे में यहाँ से जानेंगे। देखो ये जो जानेखंग है ना, ये जो है वो कॉमन मैरिज का टाइप है किन्नौर में। एक अगर हम हर की बात करते हैं तो ये भी जो है वो एक कॉमन मैरिज का टाइप है। न्यामचा दीपांग की बात करते हैं तो ये भी जो है यहाँ पर एक मैरिज का टाइप है। और फोर्सफुली आप कहेंगे कि फोर्सफुली ये मैरिज जो है वो यहाँ पर परफॉर्म की जाती है। और भी यहाँ पर दरोस हो गया, दुबर दुबर हो गया, ये भी यहाँ पर मैरिज के टाइप जो है वो परफॉर्म किए जाते हैं। प्रोनाउंसिएशन इनके अलग अलग हिसाब से अलग अलग जगह पर जो है वो लिखी गई है। हमारे पास कूची ब्याह जो है वो आता है। कूची ब्याह कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है ये भी पता होना चाहिए आपको कि कूची ब्याह जो है वो कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है। तो ये ब्याह टाइप के जो आते हैं ना, ये स्वांगलास के बीच में परफॉर्म किए जाते हैं। वैसे मुख्य रूप से स्वांगलास के बीच में जो है वो रुस्ता ते ब्याह परफॉर्म किया जाता है, इनके बीच में मजमी ब्याह परफॉर्म किया जाता है, इनके बीच में कुआ ब्याह जो है वो परफॉर्म किया जाता है। ये आपने ध्यान रखना है, ये जो है वो इनके बीच में परफॉर्म किए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट ब्याह आपको पता है लोकल भाषा में जो है वो शादी को ही कहा जाता है, तो स्वांगलास के बीच में ये परफॉर्म किए जाते हैं। कुआ ब्याह, मजमी ब्याह, रुस्ता ते ब्याह, ये हो गए इंपॉर्टेंट वन हमारे पास मैरिज के टाइप। देखिए जी बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये भी।
उससे पहले पीजीटी की टेस्ट सीरीज़ के बारे में बता दूं। पीजीटी PAPER 1 की जो टेस्ट सीरीज़ है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। डेफिनेटली हेल्प करेगी कि टेस्ट सीरीज़ नेगेटिव मार्किंग से निपटने के लिए और बाकी भी आपकी जीके जो है वो यहाँ से स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, पता चल जाएगा अपने ड्रॉबैक्स का और उसी हिसाब से काम कर पाएंगे। क्वेश्चन देखें, बोलते हैं in 1948 which of the following region was not a part of HIMACHAL PRADESH। 1948 में बोलते हैं कि कौन सा रीजन इनमें से HIMACHAL PRADESH का पार्ट जो था वो नहीं था। चार ऑप्शंस हैं आपके पास दिए हुए। लास्ट एडिशन में हमने डिटेल से डिस्कस किया था ना, ये मैंने बताया था आपको यहाँ से सारा का सारा कॉन्सेप्ट। अभी आप कमेंट करके बताएंगे, एक रिवीजन हो जाएगा आपका लास्ट एडिशन से। और क्या फ़ायदा पीछे पड़ने का अगर उसको याद ही ना रख पाएँ, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। TELEGRAM पर अगर अभी अभी तक आप हमारे साथ नहीं जुड़े, TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना। TELEGRAM पर आपको हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी मिल जाती है जो exam में आपकी हेल्प करती है, जैसे कि कोई रिजल्ट आ गया, जैसे कि कोई नोटिफिकेशन आ गई, एडवर्टीजमेंट आ गई, वो सारी मिल जाती है। At the rate all exam thirty one search करेंगे तो TELEGRAM चैनल आपको हमारा मिल जाएगा। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.